हेलो फ्रेंड्स तो एक बार फिर से स्वागत है आपका दा रोलिंग पिन वैशाली केक सॉप में तो अभी हम यह जो केक बना रहे हैं यह केक जो है वन केजी का फ्रूट केक है और आज जैसे कि गुरू जी का बाइडे है तो हमने यह केक गुरू जी के बाइडे के लिए बन एपल हो कीवी हो ग्रेप सो इस्ट्रॉबरी ओ और एंज हो कोई जो वी फ्रूट्स अवे लेवल होते हैं वो वह सारे जो है उपर से केक डेकुरेट करने के लिए यूज करते हैं तो सेव एक ऐसा फ्रूट्स है जो आपको किसी भी टाइम मिलता है किवी स्ट्रॉबरी यह जो है थोड़ी सी मुश्किल होती है तो हमने इस पर स्ट्रॉबरी यूज भी नहीं किया है तो हम पहले जो है एपल को कट सारे फ्रोट्स जो है केक को डेकोरेट करने से पहले कट कर लेते हैं उसके बाद जो है हम इसको सही से डेकोरेट करेंगे तो अभी केक बनाते हमारे पास एक कस्टमर आ गए आज उन सर की वाइफ का बैड़े है तो अपनी वाइफ के लिए उनको केक ओडर करना था तो मैं उनसे बात करने लगा तो अभी हम फ्रोट कर रहे हैं सारा फ़ले हम अपने सारे फ्रोट कर लेंगे उसके बाद जोई केक को डेकोरेट करेंगे लेगिन उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप से रिक्वेस्ट है कि आ क्या थे अनार आप देख सकते हैं कि यह अनार के दाने रेड नहीं है अब इसमें तो मेरी कोई गलती नहीं हमने मार्केट से अच्छा देख के खरीदा था लेकिन इसके दाने रेड नहीं हुए अब हम इसको रेड करने के लिए हम इसको इसको इस पे रेड जेली एड कर दें लेकिन आप डेकोरेट करते देख सकते हैं कि हमने डेकोरेट कैसे किया हुआ है तो यह फूट केक हमने गुरुजी के बाढ़े के लिए बनाया था तो एक मैम है जो राजनगर की है तो वो अधिकतर हमारे हैं सी केक लेती हैं तो उनका कहना ये था कि आपके केक बहुत केक में और हमें भी यह उम्मीद होगी कि मैम को यह केक पसंद आएगा तो हमने यह केक जो है फूट से डेकोरेट कर दिया और अब इस पर हम जो है केक इस इस फूट केक पर अब हम गुरुजी का नाम लिख देंगे और यह केक बनके तयार हो जाएगा और इससे पहले मैं चाहांगा कि अगर को किसी भी केक हां की बना कर दालेंगे क्योंकि हमारे पास बहुत सारे और होते हैं तो हम वीडियोg बना भी n협ए थाप अगर आप कंध करतें हैं कोई भी वीडियोप मulle echoes करें कि हम वह वीडियोग अपलोड करें तो उससे पहले एकलकि फिर से आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी और आप देख सकते हैं कि जैसे पूम ग्रेनेट हमने जो मार्केट हम मार्केट से लेके आये थे उसके दाने लाल नहीं थे तो हमने उस इसको रेड करना बहुत जरूरी था तो फाइनली गुरुजी का केक बन के तयार हो गया है तो अब हम इस पर गुरुजी लिख देंगे और उसके बाद ये केक जो है हम मैम के घर पर डिल्वेर कर देंगे हम आपको फिर से मिलते हैं एक और नई वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार गुर्झ बाद पर अचैनली खिर समय के जिए झाली खिर उसके बाद बाद टकर देंगे हैं तो